Redmi Note 10 series. जी हाँ, आप लोगों ने सही सुना, जो Redmi Note 10 series है ना उसकी launch date कंफर्म कर दिया और उसकी पता launch date क्या है, 4321, यानी कि फोर्थ मार्च 2021, यानी कि फोर्थ मार्च को लॉन्च होने वाला है, यानी कि एक हफ्ते के बाद जो अगला वाला हफ्ता होगा उस दिन आपको लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगा। लेकिन बात आती है कि Redmi Note 10 series में क्या आ सकता है, तो ये काफ़ी सारी अटकलें लगाई जा रही है इस बारे में। और कुछ चीज़ें तो हमें मालूम है कि सिक्स जी बी रैम के ऑप्शंस होंगे और दो फ़ोन आने वाले, Redmi Note 10 और Redmi Note 10 Pro। शायद इस बार Pro Max देखने को ना मिले, वेल कुछ भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग बातें पता चले कि Redmi Note 10 का जो बेस वर्जन होगा उसके अंदर आपको four G B RAM sixty four G B storage, फिर एक six G B RAM sixty four G B वाला मॉडल होगा, और जो प्रो मॉडल होगा उसमें six G B RAM sixty four G B storage, six G B RAM one twenty eight G eight G B और eight G B RAM one twenty eight G B. और ये भी पता चला है कि इसके अंदर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का एल सी डी डिस्प्ले भी देखने को मिल सकता है। काफ़ी कमाल की चीज़ है ना। एमोलेड के बारे में अभी भी अटकलें लगाई जा रही है, लेकिन कोई भी कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन नहीं है कि एमोलेड देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। फाइव जी वर्जन के बारे में भी काफ़ी सारी अटकलें, और हो सकता है कि Note 10 Pro में एक फोर जी मॉडल, एक फाइव जी मॉडल ये भी निकाल सकते हैं। जैसी कोई इन्फॉर्मेशन आ जाएगी वैसी मैं आप लोगों को बता दूंगा। अभी जो कंफर्म इन्फॉर्मेशन है मैंने आप लोग को यहाँ पे बताई है, और इसके साथ ही एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ मुझे पता चली वो है इसके 108 मेगापिक्सल के कैमरा के बारे में। काफ़ी कमाल की बात है ना। तो जी हाँ, आपको ये इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रही है यहाँ पे। देखते हैं आने वाले समय में आपको Redmi Note 10 series में क्या देखने को मिलता है। और इसी के साथ ही Narzo 30 series, जी हाँ, ये अगले हफ्ते लॉन्च होने वाली, यानी कि ट्वेंटी फोर्थ फरवरी को इसका जो लॉन्च है वो होने वाला है। और Narzo 30 series के अंदर दो फोन आएंगे, Narzo 30A और Narzo 30 Pro। Narzo 30 नहीं आने वाला है। 30A की स्पेसिफिकेशन के बारे में अभी इंफॉर्मेशन नहीं है। ये बिलो थर्ड मतलब दस हज़ार से कम का फ़ोन होगा। लेकिन जो 30 प्रो होगा ना, ये दस हज़ार से ऊपर का फ़ोन होगा। दस हज़ार मतलब पंद्रह से लेके सोलह सत्रह हज़ार कीमत हो सकती है। और ये जो अभी आया था ना आपका Realme 7 का five G model, Realme 7 Pro का फाइव जी एडिशन, वही होने वाला है जो कि बाहर लॉन्च हुआ था। और जो, जो कि क्यू टू नाम से भी एक फ़ोन रिलीज हुआ था ना अभी क्यू सीरीज़ के अंदर रियलमी का, सेम वही रीब्रांड होकर आने वाला है। बेसिकली बात की जाए तो इसके अंदर आपको डायमेंसिटी 800u का chipset, five G, dual SIM, headphone jack देखने को मिलेगा, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, थर्टी वॉट की जो वॉप चार्जिंग होती है या जिसे हम डार्ट चार्जिंग कहते हैं वो देखने को मिलने वाली है। सिक्सटीन मेगापिक्सल का होल पंच का कैमरा, डिस्प्ले होगा वन ट्वेंटी हर्ट्ज का I P S L C D display, side mounted fingerprint scanner के साथ, फोर्टी एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का मैक्रो, टू मेगापिक्सल का डेप्थ। यही एग्जैक्ट स्पेसिफिकेशन होने वाली है। पीछे की तरफ आपको प्लास्टिक डिजाइन देखने को मिलेगा। कुल मिला के बात करें, मैंने फ़ोन के बारे में आपको सब बता दिया। सोलह सत्रह हज़ार रुपये इसकी कीमत हो सकती है। जी हाँ, तो आप मान के रखिए काफ़ी सही फ़ोन आने वाला है फाइव जी के साथ, और ये अगले हफ्ते मतलब थोड़े दिन में लॉन्च होने वाला है, तो काफ़ी कमाल की चीज़ हो जाती है। और इसके साथ ही बात करें तो Narzo 30 के साथ, मतलब 30 सीरीज तो आई रही है, इसके साथ Realme के बड्स एयर 2 भी रिलीज होते हुए देखने को मिलेंगे। और बड्स एयर 2 में पाँच हज़ार से कम में वो ए एन सी लाने की कोशिश कर रहे हैं और बेस बूस्ट और काफ़ी सारी दूसरी चीज़ें भी देखने को मिलेंगी। हालांकि एक नए टी डब्ल्यू एस ईयरफोन्स भी आने वाले हैं बड्स एयर टू रियलमी की तरफ से, और रियलमी के कुछ एक्सेसरीज हैं, गेमिंग एक्सेसरीज भी हैं। अब उसके बारे में मुझे कंफर्मेशन नहीं मालूम कि वो आएंगे कि नहीं आएंगे। लीक निकल कर आया था कि इस टाइप के एक्सेसरीज आने वाले हैं, लेकिन अभी जो लॉन्च है उसके अंदर आएंगे कि नहीं आएंगे ये अभी नहीं पता है। इसके साथ ही काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ पता चली है वी के साथ। वी यानी कि Vodafone Idea. यार Vodafone Idea ने क्या किया, unlimited night data packs release करे टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में। अब मतलब क्या है कि बारह बजे से रात के सुबह के छः बजे तक आप अनलिमिटेड इंटरनेट यूज़ कर सकते हो Vodafone Idea में। अब देखा है तो Vodafone Idea की हालत इस समय ख़राब है, सबसे तेज़ी सब्सक्राइबर उससे लूज़ हो रहे थे, उन्हें कुछ ना कुछ नया करना था, तो अनलिमिटेड हाई स्पीड डेटा का जो नया प्लान होता है वो लेके आए हैं। और उन्होंने तो ये भी बोला कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक वो अपना थ्री जी नेटवर्क है तो होता है ना इंडिया में, वो भी ख़त्म कर देंगे। तो जी हाँ, यहाँ पे आपको Vodafone Idea की तरफ से एक खबर देखने को मिल रही है। और इंडिया का जो स्मार्टफोन मार्केट है ना, उसमें पहली बार गिरावट देखने को मिली ट्वेंटी ट्वेंटी में, यानी कि जो क्यू फोर था वहाँ पे मतलब काफ़ी अच्छा काम हुआ, फेस्टिव सीजन में भी फ़ोन बिके, लेकिन ओवरऑल मार्केट में ग्रोथ कम देखने को मिली पहली बार, वो भी स्मार्टफोन मार्केट में इंडिया। मतलब अभी तक जब से स्मार्टफोन्स इंडिया में आए तब से हमेशा ग्रोथ ही ग्रोथ देखने को मिली है, लेकिन पहली बार जो ग्रोथ हुई ना वो काफ़ी कम देखने को मिली आपको इंडिया स्मार्टफोन मार्केट के अंदर। ये आईडीसी की तरफ से रिपोर्ट निकल के आई, इसके मल्टीपल रीज़न हो सकते हैं, लॉकडाउन होना, रिस्ट्रिक्शंस होना, शटडाउन होना, कोविड नाइन्टीन, काफ़ी सारी चीज़ें हो गई थी इससे, और फ़ोन के लॉन्चेस पर भी काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट पड़ा था, काफ़ी सारी सप्लाई चेन हिल गई थी, प्रोडक्शन रिलेटेड इशूज़ आ रहे थे, बाहर से कंपनीज अपने प्रोसेसर मंगा रही थी, पार्ट्स वगैरह मंगा रही थी, वो उन्हें टाइम पर नहीं आ रहे थे। लेकिन फिर भी काफ़ी सारी कंपनीज ने ग्रोथ देखी है, Xiaomi, Realme जैसी कंपनीज ने ग्रोथ देखी है, लेकिन ओवरऑल जो स्मार्टफोन्स होते हैं ना, जिन जो बिक रहे थे मार्केट के अंदर, वो कम हुआ है। लग रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी वन काफ़ी एक्साइटिंग ईयर होने वाला है। वहाँ पे स्मार्टफोन मार्केट जो अभी तक खाली छूटा पड़ा था ना, वो तेज़ी पकड़ सकता है। इवन कुछ खबरें निकल कर आई कि इस बार जो पिछले साल जो कंपनी थी जैसे आईकू थी वो चली गई थी, वो वापस आने वाली है। वीवो का सुना है कि अप्रैल के महीने तक वो लोग ग्यारह फ़ोन रिलीज़ करने वाले हैं। रियलमी की भी फ़ोन्स की बाढ़ आने वाली है, मतलब कि अभी तो फैब एंड होते होते नार्जो सीरीज है, लेकिन मतलब मार्च में मैंने सुना है कि रियलमी एट, एट प्रो के साथ साथ रियलमी जी टी उनका एक फ्लैगशिप फ़ोन भी आने वाला है। कहानियाँ तो मैंने काफ़ी सारी सुनी है, जब वो आएगा तब बात करेंगे। लेकिन हाँ, इस बार हर कंपनी ने कोशिश कर रखी है और कमर कस रखी है कि कमाल कमाल के फ़ोन्स निकालेंगे, कमाल कमाल की टेक्नोलॉजीज निकालेंगे। तो मतलब आपको काफ़ी कमाल की चीज़ें देखने को मिलने वाली आने वाले समय में, जो जिसकी शुरुआत मेरे को लगता है कि बस हो ही चुकी है और धीरे धीरे होने वाली है। मतलब Redmi Note 10 से तो हम हिसाब लगा ही सकते हैं। और इसके साथ फाइनली बात करें तो Essential कंपनी है। अब Essential कंपनी आप लोगों को मालूम है एंडी रूबिन कंपनी थी, नथिंग कार्ल पे की कंपनी थी। अब नथिंग ने क्या किया पता है, Essential कंपनी को खरीद लिया है। वैसे Essential बैंकरप्ट हो गई थी, लेकिन Essential का जो पेटेंट, जो ब्रांड नेम होता है वो अब नथिंग के पास आ चुका है। आप इसका मतलब क्या है वो मेरे को भी समझ में नहीं आया।
क्योंकि नथिंग ने बोला नहीं था कि वो स्मार्टफोन निकालेंगे, और जो मेरे सोर्सेज थे मैंने भी पता लगाया था, तो नथिंग की कोई प्लानिंग ये थी कि वो T T W S earphone headphones निकालने वाले हैं, और ये भी उन्होंने बताया था कि स्मार्ट स्पीकर्स वगैरह निकालेंगे, लेकिन स्मार्टफोन और निकालने का तो कोई प्लान नहीं था। आईओटी वाले बिजनेस में आना चाहते थे, लेकिन यहाँ पे एसेंशियल के साथ कुछ भी हो सकता है। अब एसेंशियल ब्रांड का यूज़ करके, उनकी टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करके, उनके मरे हुए प्रोजेक्ट्स को दोबारा से जिंदा करके नथिंग वाले काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हैं। ये काफ़ी सही चीज़ है, मतलब पूरा का पूरा ब्रांड एक्वायर कर लिया। वैसे एसेंशियल कंपनी थी ना, उसने अपना सिर्फ एक ही फ़ोन निकाला था, वो भी फ्लॉप हुआ था, लेकिन उस कंपनी से उम्मीदें काफ़ी ज़्यादा थी। अब देखने वाली बातों की यहाँ पे कहानी क्या रहती है, क्या कार्ल पे नथिंग की ब्रांडिंग और नथिंग और एसेंशियल को मिला के कुछ कमाल का वन प्लस लेवल का फ़ोन हमें दोबारा से देखने को मिलता है कि नहीं मिलता, ये काफ़ी कमाल की बात होगी। लेकिन हाँ, ये डब्ल्यू टी एफ मूवमेंट था यहाँ पे। फिलहाल के समय में जो अभी जो कंफर्म प्रोडक्ट है जो नथिंग की तरफ से आने वाला है वो टी डब्ल्यू एस ईयरफोन्स होंगे। इससे ज़्यादा कुछ उम्मीद मत रखिए, एक स्मार्ट स्पीकर वगैरह ऐसी कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी। लेकिन मोबाइल फ़ोन आना अगर आता है और उसमें कुछ इनोवेटिव चीज़ होती है और सही प्राइस पॉइंट पे आता है, फिर काफ़ी मज़ा आएगा। और इसी के साथ ही बात है एप्पल के फोल्डेबल आईफोन के बारे में। और एप्पल का जो फोल्डेबल आईफोन है, यस, एप्पल अपने फोल्डेबल आईफोन पे काम कर रही है और उसके अंदर आपको क्लैमशेल वाला डिज़ाइन और हो सकता है उसके साथ स्टाइलस का सपोर्ट भी देखने को मिल जाए। लेकिन क्या इस साल रिलीज होगा? नहीं। क्या अगले साल होगा? नहीं। मिनिमम 2023 बोला जा रहा है, 2024 बोला जा रहा है, क्योंकि अभी इसे प्रोटोटाइप स्टेज में एप्पल अलग अलग चीज़ें टेस्ट कर रही है और देखना चाहती है कि बेस्ट इंप्लीमेंटेशन फोल्डेबल टेक्नोलॉजी का क्या हो सकता है और उसको कौन से बेस्ट प्राइस के अंदर वो लोग अवेलेबल करवा सकते हैं। अभी इस समय फोल्डेबल टेक्नोलॉजी की कहानी ये चल रही है मार्केट के अंदर। खैर ये सारी बात हो जाती है, चलिए जाते आते आप लोग कुछ कमेंट को पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पे आज कमेंट है यश जाटव भाई को पूछने, क्या गैलेक्सी एफ सिक्सटी टू में ऑल्ट जी होगा? नहीं, एफ सिक्सटी टू के अंदर ऑल्ट जी नहीं है, मैंने बता दिया। क्योंकि ऐसे जो फीचर्स होते हैं ना, ये लिमिट रखे जाते हैं ए सीरीज, एस सीरीज और नोट सीरीज में। अब ऐसा है कि कोई ए सीरीज़ का कोई फीचर है वो एफ सीरीज़ में नहीं आएगा। जैसे कि मेरे से काफ़ी सारे लोगों ने पूछा था कि एफ सीरीज़ में तीन साल का एंड्रॉयड अपडेट मिलेगा, जैसे ए फिफ्टी वन और ए सेवेंटी वन को मिला था, मैंने बोला नहीं मिलेगा। एफ और एम को ऑनलाइन रखा गया है बेसिकली, और इसके अंदर स्पेसिफिकेशन और हार्डवेयर पे ज़्यादा जोर है, तो सॉफ्टवेयर वाले आप सारे फीचर यहाँ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन जब आप ए सीरीज़ आएगी, जब आने वाले समय A fifty two, A seventy two के ऊपर भी कल आपको एक वीडियो देखने को मिलेगा Main Channel पे, तो वहाँ पे आपके काफ़ी सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे उन फ़ोन में क्या आने वाला है। लेकिन ये जो तीन साल के सॉफ्टवेयर अपडेट का जो प्रॉमिस होता है ना, ये ऐसे थोड़े महंगे फ़ोन या फिर ऑफलाइन वाले फ़ोन्स में थोड़ा रखा जाता है ताकि उन फ़ोन को थोड़ा सा हटके बनाया जा सके। ये कहानी हो जाती है यहाँ पे। तो वेल देखते आने वाले समय में कहानी क्या रहती है। तो वेल आज के शो में बस इतना ही। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है तो लाइक करना, अगर आपका भी ऐसे कमेंट है, सवाल है तो आप मुझे नीचे पूछ सकते हैं। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.